सारे विरुजन वेरा नमस्कार चैप्टर थर्टिन एक्स्पोनेंट्स और पावर सेव्थ क्लास मेर्दा नेक्स्ट टॉपिक का लाज और एक्स्पोनेंट्स मोस्ट इंपॉर्टन टॉपिक लो फर्स्ट ला है इफ ए इस अनि रैशनल नमबर and mn are integers then a raised power m multiplied by a raised power equal to a raised power m plus n लो इन्हों अच्छी तरह समझीए लो इह में लिखिया थे जो दो base सेम है लो एक वरी फिर समझे लो जिदा मैं a लिखिया a base है m वो दी पावर है इन्हों exponent भी बोल दने है उपराली पावर नो जिदा a दी पावर तेन ना इता मतलो होंदा a raised to power 3 a multiplied by a multiplied by a एक निवरी multiply हो रहा 3 times अगर base नीचे आड़े सेम हों ताप पावरा add हो जादियाने जिस तरह फॉर एक्जामपल 2 raised to power 3 multiply 2 raised to power 4 तो होन basic को जे आता अगर मैंनो पूरा solve करूं तो देखो दो नो तेन वरी multiply करूंगा दो नो चार वरी multiply करूंगा ते एक दो तेन चार पाँछे साथ दो दी पावर साथ बन गई ते जे मैं से दिए power 1 ते एड़ कर दूंगा 2 raised to power 3 multiplied by 2 raised to power 4 एक दे बरबर रहना तेन जमा चार तेन जमा चार बरबर दो दी पावर साथ एदा मैं सिद्धा है लिख दिया करूंगा आद देखो अगे होर एक्जामपल माइनस 3 raised whole power 5 multiplied by माइनस 3 raised whole power 7 उन्हेते बेस माइनस 3 है ता अपा पावरा एड़ कर देंगे 5 प्लस 7 के दिए माइनस 3 raised whole power के दिए बन की 12 लो एसे का पहला रूल जे बेस सेम है ता पावरा एड़ कर देओ इफ एज जैनी नौन जिरो रैशनल नंबर एंड मन रिंटीजर हों डिवीजन है हों बेस सेम है लेकिन डिवीजन है उस वक्त की होनी है पावरा सब्ट्रेक्ट होनी है M माइनस है इननों पहला लिखना है ज्याद रखो जड़ी ये पावरा पहला लिखनी है 5 raised power 4 डिवीजन 5 raised to power 2 अगर मैं नों complete पूरा solve करूंगा 5 नों 4 बारी multiply करूंगा और नीचे 5 नों 2 बारी कटूंगा ते करना पांच गुणा पांच है आगया 5 raised power 2 तो मैं नों direct ही लिख दिया करूंगा तो 5 raised power 4 डिवीजन 5 raised power 2 के दे बराबबर आगया 5 raised to power 4 minus 2 बराबबर 5 raised to power 2 अगली example 3 raised to power 7 डिवीजन 3 raised to power 4 एदा मतलब एही 3 raised to power 7 बटा 3 दी पावर 4 ता हम पावरां सब्ट्रेक्ट होनगी है 7 minus 4 तो कि नागे 3 raised to power 3 अगर पूरा सब इंप्लिफाइ कर रहा है 3 multiplied by 3 multiplied by 3 3 3 3 9 3 सताई बन जेगा एसी second rule जो दो बेस सेम है डिवीजन है तो पावरा ने सब्ट्रेक्ट होना लो third rule if a is any non-zero rational number then a raised to power 0 equal to 1 जिदा पहला देख लिए जिदा 4 raised to power 3 बटा 4 raised to power 3 है अगर इन्हों मैं solve करूं 4 3 लिखिया 4 3 लिखिया 4 3 लिखिया तो सारे कट्टे गए तो कि नाँसरा गया 1 एदा मलो दोनों पावरां अगर दोनों इन्टीजर सेम होना दिया पावरां सेम ही होना दे बेस है तब फिर सब्ट्रेक्टी होएगी है 4 लिखिया 4 लिखिया 3 माइनस 3 किनी बढ़गी 4 लिखिया 4 लिखिया अगर देखिया बरबर आज एको अपस all करके भी देख लिखिया एदा है जे 7 दी पावर 0 होएगी तामी एक जे माइनस 3 दी पावर 0 होएगा ता 1 कहां दा मलो जो दो पावर 0 किसे भी वैल्यू दी होनी चाहे x दी पावर 0 तामी 1 ता 1 ही आएगा कहां दा मलो किसे भी इन्टीजर रैशनल नंबर दा अगर एक्सपोनेंट 0 है चाहे वेरियेबली है एक्सपोनेंट होदा भी 0 है आंसर के ना आएगा होदा एक दे बराबर आएगा लो क्वेस्चन नंबर 4 लो 4 देख दें 4 ने 4 रूल इफ एज एज एनी रैशनल नंबर एंड मन आर इंटीजर देन a raised power m whole power n is equal to m multiplied by n तो जो दो a raised power m whole power n होवे तो इना आपस दे वेच पावरा ने multiply होदा दोनों एक्सपोनेंट्स ने आपस दे वेच multiply होज़ना है जो दा 3 raised power 4 whole power 5 तो मैं सिदा लिख सकता 3 raised power 4 multiplied by 5 किनी raised बनगी 3 raised power 20 अगर मैं पूरा solve करूँ 3 raised power 4 whole power 5 देखो किना बनना 3 raised power 4 किनी वरी मैं लिखूँगा 1,2,3,4,5 जिनी पावरों ने वरी लिखूँगा उने ना मैं add करूँगा जे 3 है किनी वरी 1,2,3,4,5 तो एक किनी बनगी 3 दी 5 वरी एना एक 5 वरी एड़ की था 4,4,8,4,12,4,16,4,20 तो 3 raised power 20 देखो उना ही result आ गया है 5 विफ्थ रूल इफ ए,b are any rational numbers and n is an integer then a raised power n multiplied by b raised power n उन बेस लगा लेकिन पावर एक जैसे हैं exponent एक जैसे हैं तो इनको हम multiply करके लिख देंगे a multiplied by b चाहे multiply पाव ना पाव एक की मतल होता है a,b raised power n a,b की whole power n for example जिदा 2 raised power 3 multiplied by 3 raised power 3 अगर पूरा हल करें इसको 2 ने 3 बार multiply हो नहीं 3 ने भी 3 बार अब इनकी pairing कर लेते हैं 2 multiplied by 3 2 multiplied by 3 2 multiplied by 3 कितनी बार आया 1,2,3 बार तो जै अगर बेस माले 2 into 3 तो होल पावर की ने बनगी 3 तो जहीं बात हम कर रहे हैं तो इनको हम multiply करके whole power लिख सकते हैं ऐसे for other example 3 raised power 4 multiplied by 5 raised power 4 अब power एक जैसी हैं जहां basis अलागात हैं basis को कठा करके whole power 4 लिख सकते हैं और 6th rule if a, b, b not equal to 0 are any numbers numbers and n is any integer a raised power n बटा b raised power n जहां divide है लेकिन power एक जैसी हैं basis अलागा अब basis को कठा करके whole power n लिख सकते हैं sign बेच में रहना division ही है ऐसे भी हम कर सकते हैं a raised power n divide division ऐसे हैं division का sign of b power n equal to a b की whole power n बात एक ही है लोग इंग्जामपल देखते हैं 2 raised power 4 बटा 7 raised power 4 अब powers एक जैसी हैं exponents एक जैसे हैं तो हम लिख सकते हैं 2 बटा 7 की whole power 4 इनको लग करके अगर इधर से इधर भी जा सकते हैं इधर से इधर लिख सकते हैं इधर से इधर ऐसे जैभी question ऐसे ही है left to right भी लिख सकते हैं और right to left भी लिख सकते हैं जे सबी question हो में लोग इसको जड़ा elaborated form में देखें 2 raised power 4 बटा 7 raised power 4 2 को कितनी बार लिखा 4 7 को 4 अब इनको मैंने कठा कर दिया 2 by 7 multiplied by 2 by 7 multiplied by 2 by 7 तो 2 by 7 की कितनी power बन गए 1, 2, 3, 4 तो whole power 4 अब base जे बन गया नहीं ऐसे एक और example देखें 5 raised power 3 बटा 11 raised power 3 है अब exponent एक जैसे हैं बेस लग लग गया तो 5 बटा 11 की whole power 3 लिख सकते हैं सत्मा रूल If A is any non-zero rational number and N is any integer A raised power minus N को कैसे लिख देंगे reciprocal form 1 बटा A की power N कैसे बना जे जैसे मैंने 1 बटा A की power N 1 को मैं A की power 0 लिख सकता हूं तो जे subtract करके क्या बनेगा A 0 minus N तो कितना बन का A की power minus N देखो ऐसे हम इसे प्रूफ कर सकते हैं A raised power minus 7 लिख सकते हैं तो कितना बन का A बटा A की power 7 अगर जैसे मैंने ऐसे लिखा 1 बटा A की power minus 4 है तो फिर किना आना जाब वह इसने उपर आना A की power 4 आजेगा लिखेश प्लाइबा्यня झाब आना